हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू आवर चैनल ओनर्स इंग्लिस टूडे आवर टोपिक इज सोनेट 3 लुक इन दाइ ग्लास एंड टेल दफेस दाव व्यू एस्ट बाई विलियम सैक्सपियर इसके अंदर सैक्सपियर कहते हैं कि तुम खुद को सीसे में देखो और सोचो कि क्या तुम्हारे जैसा एक ओर फेस नहीं आना चाहिए यानि कि तुम्हारा छोटा सा बेबी इस दुनिया में नहीं आना चाहिए क्या तो पॉइट इसके अंदर भी यही सुझेसन देता है कि यदि हमें अपने बुढ़ापे के अंदर अपनी जवानी को देखना है तो हमे बच्चे पैदा करने चाहिए जिससे उनको देखकर हमें ऐसा लगे कि हम मिरर को देख रहे हैं और मिरर के अंदर हमारी ही छवी है लुग इन दाइग लास एंड टेल फेस दाव विएस्ट लुग इन दाइग लास आइने के अंदर खुद को देखो तेल दाव विएस्ट और बताओ कि जो चेहरा तुम्हें दिख रहा है अब वो समय आ गया है कि यह है चेहरा किसी और का भी होना चाहिए यानि कि तुम्हारा एक बेबी होना चाहिए वोज फ्रेस रिपेर इफ नाव दाव नोट रिनुएस्ट पोईट कहता है कि यह दि तुम अपने इस फ्रेस लुग को आगे नहीं बढ़ाओगे दाव डोस्ट बीगल दावर्ड अन्ब्लेस सम मदर तो तुम इस दुनिया में हो जाओगे और किसी ना किसी मा के लिए खुद को आइने में देखो और बताओ क्या तुम्हारे जैसा एक और चहरा इस दुनिया में लाने का समय आ गया है और यदि तुम ऐसा नहीं करोगे तो तुम इस संसार में खो जाओगे तुम्हारी कोई पहचान नहीं रहेगी यानि कि तुम्हारा जो लुक है वो आगे नहीं बढ़ेगा और तुम किसी ना किसी मा के लिए अनबलस्फुल हो जाओगी फॉर वेहर इस सी सब्फेर वुज अनियर्ड वॉम डिस्डेंस दाट टिलेज ओफ दाई हस्बेंड्री पोईट कह रहा है कि इस दुनिया में कौन ऐसी महिला है जो तुम्हें अपना हस्ब ऐसा कौन है जो कि इतना सोकीन है मरने का बीना बच्चा पैदा करे यानि कि ऐसा कौन आदमी है जो बीना बच्चा पैदा करे मरने का सोकीन है ओफ इस सेल्फ लव टू स्टो पोस्टेरिटी पोईट कहता है कि कौन है जो खुद से इतना प्यार करता है और दुनिया में खोज़ सके ढाओ आट दाइ मधर्ज़ ग्लास एंड सी इन दी पोउट कहरा कि तुम्हारी मा भी तुम्हें खुद को देखते होगी यानी कि तुम्हारी मा के लिए सीशे के समान हो काल स्बेक दलावली अप्रेल ओफर फेल्वौ यानि कि तुम्हारी माह को अपना पुराना समय याद आ जता है चनल वो तुम देखती है यानि कि तुम तुम्हारी माह के लिए जवाने के दिनों के समान हो सो दाव थूविंडोज ओफ दाइन एज शालट सी डिस्पाइट ओफ रिंकल्स दीज्डाइग गोल्डन टाइम यानि कि डिस्पाइट ओफ रिंकल्स जब तुम्हारे चहरे पर जूर्या पड़ा जाएंगी दिस दाई गोल्डन टाइम् तो तुम तुमारे golden time को so thou through the window अपने बच्चों को एक खिड़की के समान मानकर तुम उस खिड़की के थुरू अपनी जवानी को देखोगी यानि कि अपने बच्चों के थुरू तुम अपनी जवानी को देख पाओगे उनके अंदर देख पाओगे जैसे तुमारी माज डाइ सिंगल यदि तुम सिंगल मर जाओगे और दाइन इमेज डाइज विद दी तो तुमारी जो यह इमेज है ना यह खुबसूरत इमेज जो इस दुनिया में बनी हुई है वो भी तुमारे साथ चली जाएगी यानि कि तुमारी खुबसूरती को आगे बढ़ाने वाला कोई नहीं रहेगा तुमारी ब्यूटी तुमारे साथ ही चली जाएगी इस धरती पर तुमारा नामों निसान भी नहीं रहेगा तो फ्रेंड्स हमारी सोनेट थर्ड कंप्लेट हुई बहुत जल्द मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ